Hello guys, apttrix e classes your learning expert में आपका हार्दिक स्वागत है। SSC CGL 2017 mains math paper discussion में आज हम पार्ट 10 का डिस्कशन करेंगे, जिसमें 9th March 2018 Shift 2 का डिस्कशन हो रहा है। शिफ्ट 1 हमने पार्ट 8 तक डिस्कशन किया था, शिफ्ट 2 पार्ट 9 से स्टार्ट हुआ और इसमें हम क्वेश्चन आईडी 411 टू क्वेश्चन आईडी 420 या फिर क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 20 का डिस्कशन करेंगे। मेरे बारे में आप थोड़ी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं और हमारा टेलीग्राम ग्रुप apttrix e classes ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद आप अपने फेलो एस्पिरेंट्स के साथ डिस्कशन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने की लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दी हुई है और टॉप कमेंट में भी दी हुई है, कहीं भी क्लिक करके इसको ज्वाइन करें। साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस करके रखें ताकि हर एक अपलोड की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। जिन लोगों ने पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं उन्हें मैं ये बता दूं कि हमने SSC CGL के सारे पेपर सॉल्व किए हैं TIER 2 मेंस के, तो इनको आप playlist में जाके देख सकते हैं। और साथ में देखिए ये है कि सारे पेपर को देखने का फ़ायदा ये होगा कि आपको एक बेहतर थॉट प्रोसेस डेवलप करने का जो तरीका है वो समझ में आएगा कि कैसे आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को और बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू शुरुआत करते हैं इस अमेजिंग क्लास की। अंत तक देखेंगे तो पूरा फ़ायदा होगा। चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 411 क्या कह रहा है, which of the following statements is are true. इस टाइप के सवाल काफ़ी पूछे गए हर पेपर में और ये थोड़ा एक नया टाइप का सवाल था। जब नया टाइप इन द सेंस कि इस तरह के सवाल पहले रेगुलर नहीं थे, लेकिन इस बारे में उन्होंने काफ़ी एम्फेसाइज किया इस तरह के क्वेश्चन में, जिसमें कुछ कांस्टेंट एक्सप्रेशन है, कुछ कांस्टेंट एक्सप्रेशन से कंपैरिजन किया गया है। तो बहुत आसान सवाल है, इसमें ऐसा कुछ नहीं कि कोई भी चैलेंज है, ना ही इसके इसके लिए कोई नया कॉन्सेप्ट आपको चाहिए, कैलकुलेशन बेहतर होनी चाहिए बस। तो चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं कि क्या सही है। देखिए पहला जो स्टेटमेंट दिया है root six twenty five plus fourth root of twelve ninety six plus root one zero two four greater than ninety, ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? देखिए सिंपल सा ये है कि यही बेहतर कैलकुलेशन का फ़ायदा होता है कि जब आप नंबर्स को देख रहे हो तो आपको पता चल पा रहा है कि इसका स्क्वायर रूट क्या होगा। 625 क्या होता है, 25 स्क्वायर रूट। 1296 आपको पता है 36 का स्क्वायर होता है 1296, ठीक है, 36 का स्क्वायर होता है। और अगर आप उसका भी स्क्वायर रूट लो, क्योंकि यहाँ पर फोर्थ रूट है, तो आपको क्या मिलने वाला है, 6, ठीक है। फिर आप 1024 की बात कर रहे हो, 1024 किसका स्क्वायर रूट है, ये 32 का स्क्वायर है एक्चुअली, तो इसका स्क्वायर रूट 32 हो जाएगा। अब लेफ्ट हैंड साइड का सम बिना जोड़े हुए आपको दिखना चाहिए कि 90 से बड़ा नहीं हो सकता है। 32, 6, 25, कई लोगों को बिना जोड़े हुए आत्मा को शांति नहीं मिलती, वो इसको जोड़ के देखते हैं। सर इतना तो अपने आप को बिलीव करना पड़ेगा ना आपको कि इनको जोड़ेंगे 90 से बड़ा नहीं आने वाला ये। कितना आसान है, जोड़ो मत, देखो और मार्क करो, ठीक है। तो इसमें देखिए इस क्वेश्चन में क्या रिक्वायरमेंट थी, इस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट ये थी कि आप थोड़ा सा क्विक हो ये आइडेंटिफाई करने में कि कौन सा नंबर किस नंबर का स्क्वायर होता है। तो थोड़ा सा कैलकुलेशन पे ध्यान आपको देना है। Square calculation, square root calculation, cube calculation, cube root calculation में थोड़ा सा क्विक होना ज़रूरी है कि आपका रिएक्शन मेंटली आप उसको देख पाएँ। देखिए इस क्वेश्चन में अब यहाँ पर देखिए क्या है कि आपको ये पता है कि 729 एक परफेक्ट स्क्वायर होता है, 256 एक परफेक्ट स्क्वायर होता है। तो बस करना क्या है, इसको क्विकली मैच करना है। जैसे आप देखो 729 है, इसका स्क्वायर रूट क्या होगा 27, और 27 का फिर आप क्यूब रूट निकाल रहे हो। यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर आप फोर्थ रूट निकाल रहे हो किसका, 256 के स्क्वायर रूट का, जो कि होता है 16। आपको पता है यहाँ से क्या मिलेगा, यहाँ से बाहर मिलेगा आपको 3। Cube root of 27 will be 3, fourth root of 16 is equal to 2, तो ये वैल्यू 5 के बराबर आ रही है, यानी दूसरा आपका करेक्ट है। तो यहाँ पर क्या हो गया आपका ओनली 2। आसान क्वेश्चन था, ठीक है। बट सवाल देखिए यह है कि इस क्वेश्चन में आपको अगर कलम ना उठानी पड़े तभी आप समझ लो कि बेहतर हैं। अगर आपने पेन उठा के किया या इस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लगाया तो फिर बहुत ज़्यादा समय व्यतीत कर रहे हो आप। एक तरीका इसको ये भी था समझने का, देखिए 729, देखिए 3 की पावर्स 6 तक पता होनी चाहिए, 3 की पावर 1, 3 की पावर 2, 3 की पावर 3, 3 की पावर 4, 3 की पावर 5 और 3 की पावर 6, ठीक है। ये जो नंबर है ना, इसमें रैंडमली कोई भी पावर अगर आपको कभी भी दिखे तो आपको नंबर्स पता होने चाहिए, समय नहीं बचा रखना। जैसे मैं पूछूं थ्री टू पावर फाइव क्या होता है तो आपको बोलना है 343, इतना फास्ट रिएक्शन आपका होना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं है तो आपको उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, ठीक है। 3 की पावर 6 आपको पता होना चाहिए कि ये 729 होता है, क्योंकि तभी आप क्विकली कैलकुलेट पर, कर पाओगे। ये तो बहुत आसान है, कई जगहों पर इनकी ज़रूरत पड़ जाती है। और 2 की पावर मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि आपको 2 की पावर 10 तक पता होना चाहिए, 1024 होता है, ठीक है। देखिए दोनों का इस्तेमाल यहाँ पर है। तो अगर ये चीज़ें आपको पहले से मालूम होती हैं तो आपको आसानी होती है स्क्वायर रूट लिखने में। और ये बेसिक है, ये आपको 2 की पावर 10 तक पता होना चाहिए वैल्यूज़ की, कहीं भी 2 की पावर 9 अगर दिख जाए आपको तो आपको पता होना चाहिए कि वो 512 के बराबर होता है, ठीक है। तो ये आपको हेल्प करेगा कैलकुलेट करने में। जैसे यहाँ 729 आपको दिखा, अगर आप ऐसे सोचते कि ये 3 टू द पावर 6 है तो आपको पता है ये स्क्वायर रूट और ये क्यूब रूट ये मिला के वन बाई सिक्स होते हैं, one by two, one by three, one by six. आप देखो कैंसिल होके क्या मिल रहा है, 3।
यहाँ आप देखना 256 दिया हुआ है, 256 क्या होता है आपका, 2 की पावर 8 होता है। और देखना यहाँ पर ये फोर्थ रूट और ये अंदर देखो वैल्यू, ये फोर्थ रूट और ये अंदर वैल्यू देखो क्या है, ब्रैकेट है और उसके अंदर स्क्वायर रूट है, तो ये हो गया वन बाई एट। अब होता है एग्जामिनर ने सवाल ही ऐसे बनाया, इसको सवाल ही उसने ऐसे बनाया, उसने सोचा कि ऐसा करते हैं 3 की पावर 6 लेते हैं तो वन बाई सिक्स कर देंगे यहाँ पर, तो ये बराबर हो जाएगा 3 के। यहाँ पर 2 की पावर 8 कर देते हैं तो यहाँ वन बाई एट ले लेते हैं तो ये बराबर 2 के हो जाएगा, सम 5 के बराबर आ जाएगा। फिर उसने इस वन बाई सिक्स को ब्रेक कर दिया, उसने वन बाई सिक्स को ब्रेक करके ऐसे बोला, इसको पहले तो पावर करके 729 लिख दिया, फिर उसने कहा इसको ऐसे कर सकते हैं कि इसको यहाँ स्क्वायर रूट कर दो और यहाँ क्यूब रूट कर दो, ये पावर वन बाई सिक्स को लिखने का एक तरीका है। ऐसे उसने कहा यहाँ क्या करें सर, यहाँ कहा उसने कि फोर्थ रूट कर दो और आप स्क्वायर रूट कर दो, फोर्थ रूट और स्क्वायर रूट, और इसका पावर उठा के लिख दो 256। तो देखिए मैं आपको किस लेवल तक ले जा रहा हूँ कि सवाल बने कैसे हैं, है ना, सवाल बनते कैसे हैं। तो आप खुद ही इस चीज़ों को अगर ऑब्जर्व करना शुरू कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा। तो देखिए यहाँ पावर से ही शुरुआत होती है, यहाँ पावर से ही तो शुरुआत हुई इस क्वेश्चन को बनाने की, इसलिए उसका आइडेंटिफिकेशन ज़रूरी है, ठीक है। तो 3 की पावर 6 तक की वैल्यूज़ आपको पता होना चाहिए। ये मैं इस क्वेश्चन को देख के नहीं बोल रहा हूँ, मैं ये चीज़ पहले ही बोल चुका हूँ। अगर आपको ध्यान है तो अच्छी बात है, नहीं है तो ध्यान कर लो और इसको इस तरह से समझो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 412 देखने में काफ़ी भयानक लग रहा है, पर मैं बता रहा हूँ भयानक तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो बिना डरे हुए पढ़ते हैं। कह रहा है which of the following statement is are true, इसमें से कौन सा या से कथन सत्य है। तो कथन की सत्यता की जांच करनी है। तो देखिए पहला जो आपको स्टेटमेंट दिया है root one plus root two plus root three plus root four plus root five plus root six, ये कथन जो आपका दिया हुआ है बिल्कुल सत्य है। जितना देर मुझे पढ़ने में लगा है उतना ही देर मुझे डिसाइड करने में लगा है कि ये इससे बड़ा है। इसके बाद देखिए जो अगला स्टेटमेंट दिया है आपका root ten plus root twelve plus root fourteen is greater than three root twelve, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। दोनों चीज़ें मैं आपको समझाता हूँ कि मैंने इतना जल्दी कैसे डिसाइड किया और आपको किन स्किल्स पे काम करना है कि आप भी इतना ही तेज इसको डिसाइड कर पाएँ। देखिए पहले क्वेश्चन में क्या हुआ कि जब मैं ऐसे आगे बढ़ रहा था ना, पता है मैं क्या कर रहा था, मुझे पता था ये 1 है और ये वैल्यू 2 है, ठीक है। तो ये 2 पॉइंट समथिंग होगा तो मैं 2 2 प्लस 2 प्लस लिख के छोड़ दे रहा हूँ, मेंटली सोच रहा हूँ। और ये वैल्यू क्या है, 1 प्लस और ये भी 1 प्लस। आप इनका केवल सम कर लो, 2 प्लस को 2 समझो जरा, तो ये 6 और 3 कितना हो गया, 9 हो गया, 9 प्लस। अब जरा ध्यान देना 9 प्लस है तो काम नहीं चलेगा, क्योंकि केवल 9 प्लस बोलने से हमें नहीं पता कि वो 10 से बड़ा है या 10 से छोटा है, हमें बस ये पता लग रहा है कि नंबर 9 से बड़ा है। तो मैंने कहा थोड़ा सा और करीब जाते हैं, तो रूट टू और रूट थ्री की वैल्यू हमें मालूम है कि 1.4 होता है, 1.4 समथिंग, और ये 1.7 समथिंग होता है। आपको पता है, आपको वैसे ही जब आपने 1 प्लस और 1 प्लस लिखा था तभी आपको 9 प्लस मिला था, और फिर मैंने इन दोनों को केवल थोड़ा सा और करीब लिखने की कोशिश करी, मुझे प्लस वन मिल गया। अब आपका नंबर क्या होगा, टेन प्लस होगा कि नहीं होगा? आप देखो, इसको इसको मत ही पता करो, ये नंबर मुझे दिख रहा है कि ये टेन प्लस होगा, तो टेन प्लस आपका नंबर हो गया और वो टेन से बड़ा होगा ही होगा, ठीक है। तो आपका पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। तो ये मैं क्विकली आइडेंटिफाई कर पाया जब मैंने इसको देखना शुरू किया। अब आपको ये सवाल अगर exam में पहली बार भी दिख रहा है तो आपको पैनिक नहीं होना है, आपको सिंपली कंपैरिजन करना है लेफ्ट हैंड साइड का राइट हैंड साइड से, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना कि लग गए इसकी पावर पता नहीं क्या स्क्वायर स्क्वायर करके देखने लगे, ऐसा कुछ भी करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली बस ये काम करो कि आप थोड़ा सा अप्रॉक्सीमेशन इस तरह से सोचने की कोशिश करो और जो आता है वहीं से स्टार्ट करो। मुझे क्या आता है, वन और टू तो पता ही है आपको, बचपन से मालूम है, तो वन और टू और ये टू प्लस होगा और ये टू से कम होगा। इसको इस्तेमाल करके हमने शुरू किया, नौ से बड़ा मिला मुझे, नौ से बड़ा मिला पर उससे काम नहीं बना, तो मैंने कहा चलो रूट टू तो भी बचपन से मुझे मालूम है वन पॉइंट फोर, रूट थ्री भी मुझे बचपन से मालूम है वन पॉइंट सेवन समथिंग। तो इन दोनों को जोड़ने से ही मुझे एक और मिल गया, एक एक्स्ट्रा मिल गया। अब मैं बोल सकता हूं कि ये टेन प्लस है, बड़ा हो गया। अब बताओ इस क्वेश्चन को करने में कौन सा आपको हाई लेवल स्किल चाहिए? छोटी सी नॉलेज, वो भी बचपन से आती है, उसका इस्तेमाल किया गया है, बस एक सिंबल लगा दिया गया बीच में, इससे बड़ा है कि नहीं है, तो क्या दिक्कत है, कर लेंगे। अब जरा इस क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं। ये दिया हुआ है आपको root ten plus root twelve plus root fourteen और ये वैल्यू आपको दी है greater than three root twelve, ठीक है, ये वैल्यू आपको दी हुई है। अब आप जरा ध्यान से देखो तो इसका तो मैं इसको हटा दूं यहाँ से और यहाँ मैं टू कर दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये आ गया आपका टू रूट ट्वेल्व और ये वैल्यू आपकी क्या आ गई, root ten plus root fourteen, ठीक है। इधर हो गया टू रूट टू, मैंने एक रूट टू रूट ट्वेल्व उधर दे दिया। अब मुझे स्क्वायर करना है, स्क्वायर करके आप देखो जरा ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, चौबीस मिलेगी, दस और चौदह चौबीस plus two root one forty, यहाँ आपको क्या मिलेगी, greater than four into twelve forty eight. आप जरा ध्यान से देखो, ये अगर चौबीस है तो ये आपकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, ट्वेंटी फोर प्लस होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए, ये वैल्यू ट्वेंटी फोर प्लस होनी चाहिए, तभी ये फोर्टी एट से बड़ा होगा। लेकिन ये वैल्यू ट्वेंटी फोर प्लस नहीं है। ये ट्वेंटी फोर प्लस क्यों नहीं है? क्योंकि ये वैल्यू आप अगर ध्यान से देखेंगे वन फोर्टी को, तो ये वन फोर्टी फोर से कम है। अगर ये वन फोर्टी फोर से ज़्यादा होती तब बाहर आता ट्वेल्व से ज़्यादा और ये ट्वेंटी फोर प्लस हो जाता, लेकिन ये कम है उससे। तो ये वैल्यू तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि ट्वेंटी फोर से कम है, तो ये वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। ये स्टेटमेंट आपका सही बिल्कुल भी नहीं है, ये स्टेटमेंट आपका सरासर गलत है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूँ, ये आपको कहीं ना कहीं समझने की ज़रूरत है कि मैं जब इस क्वेश्चन को खैर कर रहा था तो मैंने मेंटली आपको बताया, मैंने वही किया जो मैं ऊपर कर रहा था कि मैंने चीज़ों को अप्रॉक्सीमेट किया, पर यहाँ मैं आपको मजबूरी में कुछ और दिखा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि जब तक मैं आपको इस स्किल तक अप्रॉक्सीमेशन सिखा पाऊंगा, ठीक है, मैं आपको समझाता हूँ, तब तक थोड़ा सा मुझे कैलकुलेशन की क्लासेस आपके लिए लेनी पड़ेंगी, इसलिए मुझे ऐसे रूट में जाना पड़ा। एक चीज़ से मैं आपको और सावधान करता हूँ कि देखिए हुआ क्या है, पेपर में जिस तरह के सवाल आए हैं, अब लोग इसको भी फॉर्मूला बना के पेश कर देंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है।
और वो फॉर्मूला कैसे बनाएंगे मैं आपको ये भी बता देता हूँ। वो कहेंगे कि देखो यहाँ रूट दस है, यहाँ रूट बारह है, यहाँ रूट चौदह है, ठीक है। सिंप्लीफाई करके यहाँ पहुँच गए। अब देखिए ये जो वैल्यू है बारह आपकी, वो चौदह और दस का मिडिल वैल्यू है। चौदह और दस का मिडिल वैल्यू है कि नहीं है, बारह। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, root of twelve minus D, इसको आप लिख सकते हो root of twelve plus D, ठीक है। और ये वैल्यू वो कहेंगे है टू रूट ए के बराबर। अब इसका स्क्वायर करेंगे, जो हम नंबर्स के टर्म में कर रहे हैं, जहां पर हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले रहे हैं। अब देखो फार्मूला कैसे बनता है, मैं आपको दिखा रहा हूं कि फार्मूले का कारखाना ये कैसे तैयार किया जाता है फार्मूला, ठीक है। इसी में देखो इसको ऐसे जनरलाइज कर दिया। फिर आपने कहा नहीं नहीं कोई जरूरी थोड़ी ना हर सवाल में टू आएगा। मैंने यहाँ ट्वेल्व को ए लिखा था तो ट्वेल्व को ए कर दो, क्योंकि कोई जरूरी तो नहीं कि हर बार ट्वेल्व आएगा, है ना। तो ये हो गया A minus D, A plus D, ऐसे हो गया। आप जरा स्क्वायर करना तो आपको मिला ए माइनस डी, यहाँ से मिला ए प्लस डी, तो ये हो गया टू ए, ये हो गया टू ए, ठीक है। प्लस आपका होगा two root A square minus D square, और यहाँ से आपको क्या मिलेगा फोर ए, दिख रहा है। अब आप कहोगे ये टू ए को मैं राइट हैंड साइड में ले जाऊंगा तो ये मुझे अल्टीमेटली देखो क्या मिलेगा, A square minus D square more than, ठीक है, यहाँ पर आप टू ए उधर ले जाओगे, टू ए उधर जाएगा तो ये अल्टीमेटली ए बचेगा। अब देखो अगर मैं ये स्टेटमेंट आपको दूं तो ये तो हमेशा गलत होगा, है ना, क्योंकि A square minus D square तो ए से छोटा है, तो वो अगर ए से छोटा है तो इसका स्क्वायर रूट ए से छोटा होगा, ठीक है, ये इसका स्क्वायर रूट ए से छोटा ही होगा क्योंकि ये ए स्क्वायर से छोटा है, तो ये स्टेटमेंट कभी सही नहीं होगा। तो एक्चुअली फॉर्मूले कैसे बन जाएंगे मैं आपको बता रहा हूँ। फॉर्मूले ऐसे बन जाएंगे कि अगर आपको कोई इस तरह की वैल्यू दी है, ठीक है, कि ये वैल्यू आपका लेट से इस तरह का एक्सप्रेशन जो मैंने यहाँ पर आपके सामने लिखा है, इसको अगर आपने ए एज्यूम किया और ये आपका क्या हो गया ए माइनस डी, और ये आपका ऐसे हो गया, तो एक्चुअली जो फॉर्मूला मैंने लिखा था वो फाइनली कन्वर्ट कैसे हो गया ऐसे, समझ रहे हो। ये फॉर्मूला आपको ऐसे रटा दिया जाएगा और कहेंगे इसको रट लो, ऐसा सवाल आएगा तो लगा देंगे। सवाल ये कितने केसेस आप रट के जाओगे, कितने केसेस रट के जाओगे, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि हर चीज़ रटने की कोशिश मत करो। exam में वो पैटर्न खोजते जाओगे कि अच्छा ये कम है उतना बराबर है कि नहीं है, है ना, काइंड ऑफ। जब आप चीज़ों को समझते हो ना तो अपने आप चीज़ें लिंक होने लगती हैं, मतलब it's not a difficult task, you know. आप अपने आप ये चीज़ अगर यूज होना होगा तो हो जाएगी, क्योंकि आपको नंबर्स के टर्म में ये चीज़ें ये, ये चीज़ पता है। ये पैटर्न मैंने आपको नंबर्स के टर्म में दिखा दिया, पर मैं कभी सपोर्ट नहीं करता हूँ कि आप इस तरह के फॉर्मूले रट लो, ठीक है, मत रटिएगा, वरना अननेसेसरी बहुत सारे कंफ्यूजन हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है, अगर आपने अप्रॉक्सीमेशन करना शुरू किया तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी तकलीफ आ सकती है, क्योंकि ये काफ़ी क्लोज अप्रॉक्सीमेशन होगा। वो भी आप यहाँ देख सकते थे, ये वैल्यू 140 और रूट 144, they are very close in nature. तो जैसे आपने रूट दस का अप्रॉक्सीमेशन किया, आप रूट दस का अप्रॉक्सीमेशन आप करने जाओगे तो आपको पता है 3.2 का स्क्वायर जो होता है वो 1024 होता है, तो ये 3.2 से तो कम होगा, 3.2 से थोड़ा सा कम होगा। और 3.1 का स्क्वायर 961 होता है, 9.61। ये वैल्यू रूट बारह दी हुई है, इसको तो हम उधर ही लेके चले गए, टू रूट ट्वेल्व कर दिया हमने, है ना।
टू रूट ट्वेल्व को आपको पता है, फोर को टू बाहर निकाल लो तो अल्टीमेटली ये सिक्स रूट थ्री बचेगा यहाँ पर, ठीक है, सिक्स रूट थ्री बचेगा क्योंकि मैंने टू और बाहर निकाल लिया। तो आप जरा ध्यान से देखना यहाँ पर ये वैल्यू जो आपकी बची है अब रूट फोर्टीन, ठीक है, रूट फोर्टीन को जरा ध्यान से देखो, आप कहोगे ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स, मुझे पता है कि ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स की अगर मैं बात करूं ऐसे तो वो थ्री पॉइंट सिक्स का स्क्वायर होता है, पर ये ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स ये फोर्टीन के पास है, है ना। तो अगर ये फोर्टीन के पास है तो आपको थोड़ा और आगे बढ़ना पड़ेगा, आपको थर्टी सेवन स्क्वायर के बारे में सोचना पड़ सकता है, आपको थर्टी एट स्क्वायर के बारे में सोचना पड़ सकता है। तो वो स्किल्स आपकी थोड़ी सी क्विक होनी चाहिए। मतलब जब मैं बात करूं कि आपको स्क्वायर कैलकुलेशन की बात करूं, अगर वो आपकी क्विक है तो आपको टाइम नहीं लगेगा। जैसे मैं कहूँ थर्टी सेवन का स्क्वायर निकालना है आपको, तो थर्टी सेवन का स्क्वायर अगर आप निकालने जाते हो तो होता है वन थ्री एट नाइन, तो थर्टी सेवन का स्क्वायर आपका होता है वन थ्री सिक्स नाइन। कैसे? ठीक है, ये स्क्वायर कैलकुलेशन की टेक्निक आपको आई आइकन पे क्लिक करोगे तो मिल जाएगी, आप देख लेना वहां से। तो ये वैल्यू जो मुझे मिल रही है, आप देखो ये मुझे निकालने में मिल रही है थर्टी सेवन स्क्वायर में, ठीक है। तो ये वैल्यू थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन हुई, लेकिन ये थर्टी सेवन का स्क्वायर, अब मैं अगर थर्टी एट का स्क्वायर निकालने जाऊंगा तो मैं चौदह से बाहर निकल जाऊंगा, ठीक है। थर्टी एट का स्क्वायर अगर आप निकालने जाओगे तो आप चौदह से बाहर निकल जाओगे। तो कहीं ना कहीं ये वैल्यू मुझे पता लग गई कि थर्टी सेवन और थर्टी एट के बीच में यानी थ्री पॉइंट सेवन समथिंग होने वाला है, है ना। अब देखो अगर आप इन दोनों का सम करते हो, अगर आप इन दोनों का सम करते हो तो आपको मिल जाएगा ये सिक्स पॉइंट नाइन यहाँ पर मिलता हुआ आपको दिख रहा है, और ये सिक्स इंटू कितना मिल रहा है वन पॉइंट सेवन, है ना। और ये जो वैल्यू आपकी थ्री थी, ये चूंकि मैंने टू कर दिया था ना, इधर आपको राइट हैंड साइड लेके आ गए थे हम, तो ये टू हो गया, और ये वैल्यू आपकी फिर यहाँ पर टू इंटू टू फोर हो जाएगी, सॉरी इसको आप फोर कर लो, फोर रूट थ्री हो जाएगा ना, फोर इंटू, तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ रही है सिक्स पॉइंट एट आ रही है। अब देखिए इस लेवल ऑफ अप्रॉक्सीमेशन से जब आप आगे बढ़ोगे ना तो ये आपका सही नहीं होगा, यानी यहाँ पर और क्लोजर अप्रॉक्सीमेशन चाहिए, ठीक है। तो वो क्लोजर अप्रॉक्सीमेशन के लिए I was able to decide, मैं दो अंक तक निकाल लेता हूँ रूट बिना किसी समस्या के, कि सेकंड डिजिट भी इसकी क्या होगी वो भी मेरा निकल जाता है आराम से, ठीक है। तो वो लेवल ऑफ अप्रॉक्सीमेशन अगर आपका होगा तो आप शायद इसको भी सीधा डिसाइड कर पाओगे, पर उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने आपको एक अल्टरनेट रूट दिखाया है। अल्टरनेट रूट को आप फॉलो करिए, कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। बट ये फॉर्मूले की तरह मत रटिएगा, ठीक है। आप प्रोसेस समझो, exam में सब कुछ अपने आप हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिखाता हूं आपको, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, काफी बड़ा क्वेश्चन लग रहा है देखने में, बड़ा ही इस सेंस में लग रहा है कि इसका फॉन्ट बहुत बड़ा है। चलिए बढ़ते हैं। कह रहा है वाई स्क्वायर की वैल्यू वाई प्लस सेवन के बराबर है, तो कह रहा है what is the value of y cube, ठीक है, राइट। मैं आंसर इतनी ही देर में मार्क कर सकता हूं, बस इतना ही समय मुझे लगता है।
तो पहले मैं दिखाता हूँ आपका तरीका, फिर मैं दिखाता हूँ रेमो मंत्रा, जिसको आप बहुत इंजॉय करोगे। तो देखिए पहली चीज़ तो ये पूछ क्या रहा है वाई क्यूब का मान। अब देखिए अलजेब्रा में कई लोगों को प्रॉब्लम ये होती है कि सर कौन सा फार्मूला कहाँ लगता है, ठीक है। देखिए इसमें सारा हिंट दिया हुआ है। वाई क्यूब आपसे पूछ रहा है, वाई क्यूब पूछ रहा है, उन्होंने आपको दिया क्या है, y square is equal to y plus seven. अब जरा आप खुद सोचो कि क्या कोई ऐसा एक्सप्रेशन मुझे मालूम है जहां क्यूब आता हो, जहां स्क्वायर का टर्म आता हो, जहां पर यूनिट पावर भी आती हो और कांस्टेंट भी आती हो। आपके दिमाग में तुरंत आएगा कि एक फॉर्मूला होता है, मतलब ऐसे कह लो या तो ये a cube minus b cube वाला होगा या a cube plus b cube वाला होगा। इसमें आता है ना a minus b into a square plus a b plus b square करके, तो वहां से आपको आइडिया मिलेगा। फिर आप ये देखो यहाँ पर ये क्या है, ये y square minus y plus seven है, मतलब यहाँ सेकेंड टर्म जो है वो माइनस के साथ आ रहा है। तो आपको पता है ये वाला फॉर्मूला लगाना है क्योंकि इसमें आता है a plus b into a square minus a b plus b square. अब देखिए मैं निकालने जा रहा हूँ वाई क्यूब प्लस वन, ठीक है, वाई क्यूब प्लस वन, क्योंकि आप देखो वाई का कॉफिशिएंट क्या है, वन है, वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट भी वन है, तो वाई क्यूब प्लस वन अगर मैंने लिया तो मुझे मिला वाई प्लस वन, यहाँ मुझे मिल गया y square minus y plus one, ठीक है, ये मुझे मिल गया। अब देखो ये वाले जो टर्म मुझे चाहिए थे उस तरह का टर्म मुझे दिखा। जैसे मुझे ये वाई स्क्वायर माइनस वाई यहाँ पर दिखा, मैं इसको रिप्लेस कर सकता हूँ सेवन से या नहीं? बिल्कुल, ये सेवन से रिप्लेस हो गया, सेवन से रिप्लेस हुआ तो ये सेवन और वन क्या हो गया, एट, यानी ये हो गया y plus one into eight, और ये वैल्यू क्या आ गई आपकी वाई क्यूब प्लस वन। अब देखो यहाँ पर निकालना क्या है मुझे, वाई क्यूब की वैल्यू, तो वाई क्यूब की वैल्यू अगर निकालनी है तो आप खुद ही देख लो, ये हो गया एट वाई प्लस सेवन, और एट वाई प्लस सेवन आपका क्या हो गया, पहला ऑप्शन, ठीक है। ये तो एक तरीका हुआ करने का। दूसरा तरीका देखिए मैं आपको बताता हूं, बड़ा ध्यान से समझना, ठीक है, बहुत ध्यान से समझना, आसानी से हो जाएगा। देखिए इस इस एक्सप्रेशन को देखा मैंने तो मेरा पता नहीं क्यों हर बार जब मैं कोई एक्सप्रेशन देखता हूँ तो मेरा मन करता है मैं कोई वैल्यू फाइंड आउट करूँ। कई बार वो वैल्यू इंटीजर होती है, कई बार नहीं होती, इंटीजर नहीं भी होती तो भी मुझे तकलीफ नहीं होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने कहा कि मन में आया दो, दो हो जाएगा तुरंत ही गलत, क्योंकि four is not equal to nine, four is not equal to nine. फिर मैंने कहा तीन ले लूँ, तो आपने कहा तीन ले लो, थ्री लिया टेन हुआ, और ये क्या हुआ नाइन, यानी थ्री से भी काम नहीं बना। अब थ्री से बड़ी वैल्यू लेनी पड़ेगी क्योंकि वाई स्क्वायर तेजी से बढ़ाना है मुझे और वाई थोड़ा लेसर रेट से। तो आप कहोगे तो क्या मैं फोर ले लूँ? मैं कहूँगा फोर अगर ले लोगे तो ये बहुत बढ़ जाएगा, यानी फोर भी नहीं चाहिए। तो फिर मैं आपसे वही पूछूंगा कि मैं क्या वैल्यू लूँ, ठीक है। अब जरा आप ध्यान से सोचना, आपको 3.2 का स्क्वायर मालूम है, 3.2 का स्क्वायर क्या होता है, 1024 होता है, यानी 10.24। और जरा यहाँ 3.2 रखना, ये रफली कितना मिल रहा है आपको, 10.2 मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, बराबर मिल रहा है लगभग। तो लगभग बराबर का मतलब क्या है, जो वैल्यू होनी है y की ना, वो 3.2 के आसपास ही है, बहुत थोड़ा कम है, बहुत थोड़ा, 3.2 के आसपास ही है। अब जरा ध्यान से देखो, अगर मैं y cube निकालने जाऊं और मैं कहूं ये लगभग 3.2 है, आपको पता है ये वैल्यू 27 से बड़ी आएगी या नहीं आएगी? बिल्कुल। अगर 3.2 का क्यूब निकालूंगा, 3 क्यूब ही 27 होता है, 27 प्लस आएगा। अब देखो कौन सा ऑप्शन आपको 27 प्लस देने की क्षमता रखता है, सिर्फ पहला ऑप्शन, क्योंकि बाकी कोई भी ऑप्शन उसके करीब भी नहीं फटकने वाला है। यही देगा मुझे eight into three twenty four point something plus seven कर दिया आपने, पहुंच रहे हो आप ट्वेंटी सेवन प्लस, बाकी ऑप्शन की तो क्षमता ही नहीं वहां तक पहुंचने की। तो <clears throat> देखिए मैं एक बात करता हूं, मुझे इस फॉर्मूले से कोई तकलीफ नहीं है, क्योंकि ये बचपन से आपको पहले से ही आते हैं, इसमें क्या ही इससे तकलीफ होगी। A cube minus B cube और a cube plus B cube तो आपको बचपन से आता है, ये बेसिक सेट ऑफ फॉर्मूला है, रखे रहो, जरूरत है। बट सवाल ये है ना कि ये जो अल्टरनेट ट्रेनिंग मैं आपको दे रहा हूँ ना, कोई नहीं पढ़ाता, क्योंकि हर बार फॉर्मूले में वैल्यू रख के आंसर आई जाता है, तो एक डायमेंशन मिस हो गया। मैंने इस क्वेश्चन में भी ऑप्शन आपको दिखा दिया इस्तेमाल करना, ठीक है। सवाल बस ये है ना कि आप अपने दायरे से बाहर निकलो। जो दायरा आपके सामने सेट किया गया ना, जिसको मैं बहुत डीपली रिजेक्ट करता हूं, वो दायरा मुझे इस फॉर्मूले से प्रॉब्लम नहीं है। मुझे प्रॉब्लम यह है कि आपको ये दायरा कभी, ये तरीका कभी दिखाई नहीं जाता। आपका जो कॉमन सेंस है, आपकी जो एबिलिटी है सोचने की, जो लॉजिक है, वो बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है। मैं शायद उसी को मैक्सिमाइज करने की कोशिश कर रहा हूं। तो ये था आपका रेमो मंत्रा कि क्यों ना वैल्यू को थोड़ा गेस किया जाए और काम बना लिया जाए। अब आप बताओ, इस, ये आपके लिए अलजबरा का सवाल रह गया? कहीं नहीं रह गया, है ना। ठीक है, हमने तो वैल्यू देख के देख लिया कि आंसर क्या होगा। तो उम्मीद करता हूं आपको मज़ा ज़रूर आया होगा। चलिए शुरुआत करते हैं अगले क्वेश्चन की। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 में आ गए। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि एफ एक्स एक फंक्शन डिफाइन किया गया एक्स में जो इसके बराबर है, और कह रहा है x minus three is a factor of f x, ठीक है, then what is the value of, कुछ लिखा हुआ है, अच्छा कह रहा है पी की वैल्यू बता दो। अब जरा ध्यान से देखना, मैं आपसे एक सवाल पूछने जा रहा हूं, वो ये कि फैक्टर का मतलब क्या होता है। ठीक है, मैं हिंदी में पढ़ दूं कि एफ एक्स जो है आपका x minus two into x square होना चाहिए plus p x plus four, तथा x minus three f x का गुणनखंड है। देखिए अब इस तरह के सवाल जब फैक्टर को वेरिएबल के फॉर्म में एफ एक्स करके कुछ लिखा हुआ है, पी की वैल्यू आपसे पूछ रहा है, तो आपको कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। कंफ्यूज मत होइए। देखिए जब भी एक्सप्रेशन वेरिएबल के फॉर्म में लिखे जाते हैं और आपको नहीं समझ में आ रहे हैं ना, तो आप कांस्टेंट के टर्म्स में सोचो फैक्टर क्या होता है। ये लेट से कोई एक्सप्रेशन दिया हुआ है, कोई नंबर होता और मैं कहता कि ये इसका फैक्टर है x माइनस थ्री। फैक्टर का मतलब होता है कि जो भी एक्सप्रेशन है वो इस फैक्टर से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें देखिए डिवीजन का मतलब क्या होता है। कंप्लीटली डिवीजन, डिवीजन का मतलब ये होता है कि इस फंक्शन को अगर मैं x minus three से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर मेरा जीरो आएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा। इसका एक तरीका और भी है इसको डिफाइन करने का कि अगर कोई फंक्शन जैसे मुझे दिया हुआ है, आप ध्यान से देखो, अगर x minus two इसका एक फैक्टर है, x minus two से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, x minus two से डिवाइड हो रहा है, तो x की वैल्यू टू रखने, रखने पे फंक्शन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो सिमिलरली अगर ये x minus three से डिवाइड हो रहा है तो इसमें देखो ध्यान से एक x minus three into something जरूर होगा, तभी डिवाइड होगा पूरा का पूरा x minus three से, यानी x is equal to three रखने पे ये जीरो आना चाहिए। ठीक है, ये जीरो आना चाहिए। इसको एक थ्योरम के नाम से भी जाना जाता है, बट कोई जरूरत नहीं उस थ्योरम का नाम जानने से, ठीक है। आप सिंपली ये समझो कि अगर x माइनस थ्री इस एक्सप्रेशन का एक फैक्टर है तो ये expression x minus two into x minus three into something होगा, तभी x माइनस थ्री से पूरा का पूरा डिवाइड होगा, यानी x is equal to three रखने पे ये जीरो हो जाएगा पूरा एक्सप्रेशन। एक जीरो हुआ तो पूरा जीरो हुआ। आप वही कर दो, आप x की वैल्यू थ्री रख दो यहाँ पर। अगर आपने x की वैल्यू को यहाँ पर थ्री रखा तो आप क्या पाओगे, f three is equal to zero, तभी ये फैक्टर होगा, वरना नहीं होगा। तो आप रख दो, जब x की वैल्यू थ्री रखी तो x माइनस टू कितना हो गया, वन इंटू ये हो गया आपका थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस फोर, ये वाला लास्ट वाला थर्टीन प्लस थ्री पी, आपको पता है अब थर्टीन आ जाएगा, थ्री भी आ जाएगा। अगर आप लेफ्ट राइट करके कैलकुलेट करोगे तो माइनस थर्टीन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। बहुत आसान सवाल था, कंफ्यूज नहीं होना है क्वेश्चन, इसलिए मैं कहता हूँ क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी है। फैक्टर का मतलब कंफ्यूज नहीं हो गए, परेशान नहीं हो गए, ठीक है। अब इतना ध्यान रखना कि कोई भी अलजेब्राइक एक्सप्रेशन अगर आपको दिया हुआ है और आपसे बोला जाए कि x माइनस के एक फैक्टर है, तो x is equal to k रखने पे वो फंक्शन जो भी होगा वो आपका जीरो हो जाएगा, तभी वो फैक्टर होगा। एंड वाइस वर्सा कि अगर कोई फंक्शन k रखने पे आपको जीरो दे रहा है तो x is equal to k यानी x माइनस के उसका एक फैक्टर होगा। बस इतना ही जानना है आपको। अगला सवाल, चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। ये कह रहा है कि x minus one by x is equal to two, then what is the value of x to the power six minus one by x to the power six. तो x minus one by x अगर आपका दो के बराबर है तो x की power six minus one by x की पावर सिक्स का मान क्या है। देखिए पहली चीज़ तो ये है कि इस क्वेश्चन में मेरी नज़र बिल्कुल ऑप्शन पे जा रही है, ठीक है, और ये क्वेश्चन ऑप्शन से किया जा सकता है, ऐसा नहीं है, लेकिन इसमें दो प्रॉब्लम है। देखिए पहली प्रॉब्लम तो क्या है कि जब आप पावर सिक्स में अल्टीमेटली जा रहे हो, पावर सिक्स में जा रहे हो, तो देखिए क्या होता है कि जब डेसिमल में आप अप्रोक्सीमेट करते हो और उसकी पावर अगर आपने, क्योंकि approximation is not exact value, ये अप्रोक्सीमेशन है, ठीक है, लेकिन उस अप्रोक्सीमेशन की पावर अगर आपने सिक्स चढ़ाया तो शुरुआत में जब आपने x को अप्रोक्सीमेट किया है, लेट्स से x को आप अप्रोक्सीमेट करो कि मुझे दो के आसपास कोई वैल्यू मिल जाए, ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मेरे लिए इतना टाइम नहीं लग रहा है सोचने में कि 2.4 एक पॉसिबल वैल्यू हो सकती है, क्योंकि ये 2.4 होगी और यहाँ जब आप इसको 2.4 से डिवाइड करोगे रफली 2.4 से, तो वो आपको 0.4 से थोड़ा ज्यादा देगी, दो के आसपास की वैल्यू मिलेगी, यानी 2.4 से थोड़ा सा ऊपर वैल्यू होगी मेरी, ठीक है। लेकिन आप देखो जब 2.4 की पावर आप 6 यहां चढ़ाओगे ना, तो अगर अप्रोक्सीमेशन में जो माइनर डेविएशन भी है उसके भी काफी बड़े डिफरेंसेस आते हैं, और साथ में यहाँ पावर सिक्स भी आपको चढ़ाना है, तो पावर सिक्स अगर चढ़ाना है तो 2.4 की पावर सिक्स आप सीधे तो नहीं चढ़ा दोगे, आपको बीच में भी अप्रोक्सीमेट करना पड़ेगा कि आपने इसका स्क्वायर निकाला तो 576 आया, 5.76 हुआ, फिर उसका भी क्यूब निकालना है। तो इस तरह के जब आप अप्रोक्सीमेशन बीच बीच में भी करोगे ना, तो ये जो डेविएशन है एक्चुअल वैल्यू से x की पावर सिक्स का, वो सिग्निफिकेंट हो सकता है।
और जब वो डेविएशन सिग्निफिकेंट हो सकता है तो आपका अगर आंसर भी आप ध्यान से देखो तो ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा गैप है। आप जरा ध्यान से देखो इस आंसर और इस आंसर में कितना गैप है, तो आप कहोगे यहां पर जो गैप है ये आपका two root two plus three extra है। अब two root two plus three का मतलब कितना हुआ भाई, ये आपका लगभग टू पॉइंट एट हुआ और ये आपका थ्री हुआ, तो यानी ये कितना हुआ फाइव पॉइंट एट हुआ। यानी अप्रॉक्सीमेशन अगर आप यहाँ करके चले तो भी आपको इंश्योर करना है तो कि वो इतना एक्यूरेट होना चाहिए, इतना एक्यूरेट होना चाहिए कि आपका पावर सिक्स चढ़ाने के बाद जो एरर मार्जिन हो ना वो फाइव पॉइंट एट की एरर मार्जिन ही आपके पास है। यानी अगर आप टू पॉइंट नाइन भी इधर चले गए एक्स्ट्रा तो आपका आंसर गलत आ जाएगा, समझ रहे हो आप। तो इसलिए कहना कि या तो आपकी अप्रॉक्सीमेशन स्किल बहुत हाई लेवल की है कि आप इस क्वेश्चन में जहां पावर सिक्स कराया जा रहा है, पिछले क्वेश्चन में बहुत इफेक्टिव था ये, पर यहां पर एक प्रॉब्लम है वो मैंने आपको समझा दी है कि you need a very high level of approximation अगर आप इस क्वेश्चन को भी आंसर से करना चाहते हो। अगर इसमें गैप कहीं ज्यादा वाइड होता, पचास पचास का गैप होता, फिर कोई दिक्कत नहीं थी, कर देते, या फिर इवन टर्म्स भी स्क्वायर स्क्वायर वाले होते कोई दिक्कत नहीं, कर देते। लेकिन पावर सिक्स है तो आप समझो वो गैप ना, एक्चुअल आंसर का गैप लेट से शुरुआत में आपने इतना लिया, बहुत थोड़ा सा, वो पावर सिक्स करते करते ना वो गैप बड़ा हो जाएगा, तो हो सकता है आपको गलत आंसर मिले। तो या तो आपकी अप्रॉक्सीमेशन बहुत ही बेहतरीन है या फिर आपको अवॉइड करना है अप्रॉक्सीमेशन यहां पर, ठीक है। लेकिन मैं आपके जो ट्रेडिशनल प्रोसेस है उसमें भी इंप्रूवमेंट करा के दिखाता हूं कि उसमें भी जल्दी आंसर कैसे निकालना है, क्यों इतना समय बर्बाद करेंगे exam में, नहीं करेंगे, ठीक है। चलो अब जरा देखते हैं x minus one by x की वैल्यू टू के बराबर है। तो देखिए पहला काम तो करना है, जो निकालना है ना उसको किसकी मदद से निकालना है, उसको इसकी मदद से निकालना है। तो मैं जरा आगे बढ़ता हूँ, मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, मैं इसको लिख सकता हूँ x square minus one by x square. कैसे इतना तेजी से लिखा, मैं क्या कर रहा हूँ इसको a cube minus b cube के फॉर्म में सोच रहा हूँ। तो a minus b into a square plus b square plus one, right, ऐसा हो गया। अब आपको पता है कि इसको भी मैं x square minus one by x square के फॉर्म में लिख सकता हूँ। कई लोगों को तो इसका भी डायरेक्ट फॉर्मूला याद होगा, तो अगर याद है तो आप डायरेक्ट लिख दोगे इसका, ठीक है। ये स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है, बार बार सवाल आते हैं इस पर। तो ये हो गया। अब देखो यहाँ से एक माइनस टू जो है यहाँ पर ये क्या देगा आपको, ध्यान से देखो माइनस टू, यहाँ पर क्या था, कुछ नहीं था, तो वो प्लस टू जोड़ के आपको बैलेंसिंग करनी पड़ेगी। तो अल्टीमेटली आपको x square minus one by x square की वैल्यू चाहिए। अब देखो ये आपको दिया है x minus one by x, यहाँ से x plus one by x कैसे निकलता है आपको पता है कि नहीं, आपको पता ही होगा कि ये फोर प्लस इसका स्क्वायर होता है, तो ये हो गया आपका four, root two root two आ गया, ठीक है। आप जरा ध्यान से देखो x plus one by x आपका टू रूट टू आ गया। मुझे निकालना है x square minus one by x square, इसको मल्टीप्लाई कर दो इससे, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा टू टू ज़ा फोर, फोर रूट टू मिल गया। आपका आंसर पता है यहीं आ चुका है, क्या आंसर होगा डी। कैसे इतना जल्दी कैसे सर, अगर आपने इसको फोर रूट टू रखा तो एक चीज़ तो मैं आपको पहले ये बता रहा हूँ कि जब इसका आप स्क्वायर करोगे ना तो ये रूट टू गायब हो जाएगा। भाई कोई नंबर है रूट एक्स टाइप का, के रूट एक्स टाइप का, उसको स्क्वायर करोगे तो क्या मिलेगा, इंटीजर। इंटीजर प्लस इंटीजर क्या देगा आपको, इंटीजर। अब उसको इंटीजर को आप इससे मल्टीप्लाई करो तो जो भी आंसर आपका होगा ना उसमें ऐसे होगा इंटीजर रूट टू, आपका आंसर ऐसे होगा के डैश रूट टू टाइप, क्योंकि भाई ये है आपका के रूट टू और ये वैल्यू आपकी आ रही है इंटीजर, तो आपका आंसर इसी टाइप का होगा। ये प्लस थ्री और प्लस वन नहीं आने वाले, दोनों आंसर चले गए। अब देखो ध्यान से, यहाँ चूंकि फोर आ रहा था और ये आपका इंटीजर आने वाला है तो फोर से भी डिवाइड होना चाहिए। थर्ड पार्ट अगर हटा दें तो जो नंबर होगा वो फोर से डिवाइड होना चाहिए। केवल एक आंसर पॉसिबल है, वो है वन फोर्टी, क्योंकि यहाँ पर थर्टी फोर फोर से डिवाइड नहीं होता है, वन थर्टी फोर। तो ऐसे आप बिना पूरी कैलकुलेशन किए भी आंसर लगा सकते थे, या फिर आप देख लेते, कोई दिक्कत नहीं थी। यहाँ पर अगर फोर रूट टू आप रखते तो यहाँ पर आपको वैल्यू सीधे मिल भी रही थी कि एट एंड टू ज़ा ये कितना हो गया आपका, देखो इसका, इसका स्क्वायर करो सिक्सटीन इंटू टू आपका कितना हो गया thirty two and three thirty five into four root two one forty root two, ऐसे भी निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। जो सही लगे कर लो, बट, uh, मैं ये समझा रहा हूँ आपको कि यहाँ हमने अप्रॉक्सीमेशन का इस्तेमाल क्यों नहीं किया है, वो आपको समझाना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है कि एक्स वाई जेड सारे पॉजिटिव नंबर हैं और थ्री की power x nine to the power y से बड़ा है और two to the power y four to the power z से बड़ा है, तो इसमें कौन सा कथन सत्य है? सीधा सीधा दिख रहा है सर कि एक्स वाई से बड़ा है, वाई जेड से बड़ा है। कैसे समझाता हूँ, पहले हिंदी में सवाल पढ़ दूँ। कह रहा है एक्स वाई जेड सभी धनात्मक संख्या है, ये थ्री की power x nine to the power y से बड़ा है, two to the power y four to the power z से बड़ा है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा? ठीक है, देखिए बहुत आसान है, इसमें ज़्यादा टेंशन ना लें। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल समझा दूं, ठीक है। यहाँ पर देखो ध्यान से, ये three to the power x nine to the power y से बड़ा है, तो मैं नंबर्स के टर्म में बहुत ज़्यादा सोचता हूँ, मेरी आदत है। मैंने शुरू में ही ये सोच लिया कि देखो मैं एक्स को थ्री ले रहा हूँ और वाई को मैं ले रहा हूँ टू। आप कहोगे ऐसा क्यों कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि वाई को अगर मैं टू लूंगा और एक्स को मैं थ्री लूंगा तो ये क्या होगा, सही होगा? नहीं होगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि थ्री और वन पे काम बनेगा। ना ही मैं टू और वन ले सकता हूँ, क्योंकि टू लिया तो ये नाइन होगा और ये वन लिया तो कितना होगा, ये भी नाइन होगा, नाइन नौ से बड़ा नहीं होता है। तो मैं एक कंडीशन मुझे मिली, एक्स तीन है मेरा और वाई मेरा क्या है, एक है। अब अगर मैंने y को यहाँ पर एक लिया, अब जरा ध्यान से देखना, अगर मैंने y को यहाँ पर वन लिया तो टू की पावर वन आप ले रहे हो, तो आप बताओ मुझे कि z की वैल्यू वन से बड़ी ले सकते हो? नहीं, z की वैल्यू आपको वन से छोटी लेनी पड़ेगी, तभी कुछ बनेगा भाई। वन ले लिया तो फोर हो जाएगा ये। अब यहीं पर आपको दिख गया सीक्वेंस कि आपका x जो है ना y से बड़ा है और y आपका z से बड़ा है, क्योंकि यहाँ जो भी होगा वन से छोटा ही आने वाला है, इवन वन बाई टू से छोटा आएगा, ठीक है, जो वैल्यूज आपने एज्यूम करी है उसके हिसाब से। तो बस हो गया, एक्स वाई जेड का रिलेशनशिप जो है वो यही होगा। दूसरा तरीका था कि आप सीधे वेरिएबल के फॉर्म में आगे बढ़ते, वेरिएबल के फॉर्म में आगे बढ़ते तो आप कहते थ्री की पावर एक्स जो है ना, इसको लिख सकते हो थ्री की पावर टू वाई, इसको आप लिख सकते हो टू की पावर वाई और इसको लिख सकते हो टू की पावर टू जेड। अब x आपका टू वाई से बड़ा है, x आपका टू वाई से बड़ा है और आपका जो y है ना वो टू जेड से बड़ा है। तो y अगर टू जेड से बड़ा है तो ये फोर जेड से बड़ा होगा। तो ये एक रिलेशनशिप बनती है अगर आप इस तरह से कैलकुलेट करोगे। लेकिन इन्होंने कितना आसान पूछा कि भाई x अगर टू वाई से बड़ा है तो एक्स वाई से भी बड़ा होगा, और जो है आपका y जो है टू जेड से बड़ा है, y अगर टू जेड से बड़ा है तो आपका y z से भी बड़ा होगा। ठीक है, तो बहुत आसान सा सवाल था, इसमें कहीं कोई चैलेंज नहीं था। अगर ये ये वाला एक्सप्रेशन देके पूछते तो कहीं ना कहीं ज़्यादा बेहतर होता। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है, कह रहा है x एक बटा आठ के बराबर है तो इसमें कौन सा सबसे बड़ा वैल्यू है, लार्जेस्ट वैल्यू, निम्नलिखित में से किसका मान सबसे बड़ा है। एक्सप्रेशन देख के मालूम चल रहा है कि इसका मान सबसे बड़ा है। क्यों भाई? आपकी जो वैल्यू है ना वो एक से छोटी है, less than one. Less than one को दो से डिवाइड करोगे लेस देन वन रहेगा, स्क्वायर करोगे लेस देन वन रहेगा, रूट निकालोगे तो भी लेस देन वन रहेगा, वन बाई एक्स एक से बड़ा होगा, सही हो गया। देखो ध्यान से कि आपके पास एक नंबर है वो लेस देन वन है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, उसको आधा कर दोगे लेस देन वन रहेगा, उसको स्क्वायर कर दो तो भी वो लेस देन वन रहेगा, उसका स्क्वायर रूट निकाल लो तो भी वो लेस देन वन रहेगा, वो मोर देन वन नहीं हो सकता ना। किसी भी नंबर जिसका जिस जो नंबर ही वन है, आपने कहा x square is less than one, तो आप जब स्क्वायर रूट निकालोगे तो ये नंबर एक से छोटा ही आएगा, एक से बड़ा नहीं आ सकता है। ठीक है, एक से बड़ा आप नंबर कोई भी एज्यूम करके देख लो ना, क्या इसका स्क्वायर वन से छोटा आएगा? नहीं आएगा। तो इतना आसान था, वन बाई एक्स जो रेसिप्रोकल है वो डेफिनेटली सबसे बड़ा होगा। बहुत आसान सवाल था। क्वेश्चन नंबर एटीन काफी भयानक लग रहा है देखने में, पढ़ते हैं। कह रहा है x की value one upon one plus one upon one plus x है, y की value two upon two plus one upon one plus y है। Then which of the following can be the value of x plus y। यदि x की वैल्यू ये है तथा y की वैल्यू ये है तो निम्नलिखित में से कौन सा x plus y का मान हो सकता है। अच्छा सवाल है, ठीक है, क्योंकि दो वेरिएबल इन्वॉल्व हैं और x plus y की पॉसिबल वैल्यू आपसे पूछी जा रही है कि कौन सा इसमें कैन भी मान हो सकता है, मतलब मान कई होंगे, इसमें से कोई एक मान पॉसिबल में से कोई एक इसमें दिया हुआ है, वो बताना है कौन सा हो सकता है। अब जरा ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को कैसे जल्दी कर सकते हैं ना, बहुत आसान है। अगर आप थोड़ा सा एक्सप्रेशन को थोड़ी देर तक देखें और आपके अंदर वो समझ है तो वो समझदारी का इस्तेमाल करके आप दूसरा आंसर मार्क कर सकते हैं, जो मैं कर रहा हूँ। ठीक है, कोशिश करता हूँ मैं आपको समझा पाऊँ। देखिए पहली बात तो ये एक्सप्रेशन जो है ना, इसको मैंने जब देखा तो इसका जो बिल्कुल सिंप्लीफाइड फॉर्म है, आप जरा उसके बारे में सोचिए। ठीक है, जो बिल्कुल सिंप्लीफाइड फॉर्म है, क्योंकि ये एक्सप्रेशन, इस एक्सप्रेशन बेस्ड एसएससी में बहुत बार सवाल आ चुके हैं। ठीक है, बहुत ही वेल नोन एक्सप्रेशन है, कई लोगों को तो इसमें एक्स का रूट भी पता होता है। एनीवेज, इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखो और इसको अगर आप सिंप्लीफाई करने जाओगे तो इसमें आएगा x is equal to, यहाँ तो आ जाएगा x प्लस वन न्यूमरेटर में, ये ऊपर चला जाएगा और डिनोमिनेटर आपका हो जाएगा x प्लस टू।
अब जरा ध्यान से देखो, इसको अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। मैंने क्या सोचा है मैं आपको बता रहा हूँ। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आएगा ना, वो वन आएगा। That's what I am saying. Coefficient of x square जो आपका आने वाला है वो वन आने वाला है, ठीक है। इस, इस एक्सप्रेशन में मैंने यही चीज ध्यान से अपनाई, तो y is equal to यहाँ तो हो गया two into one plus y divided by ये वैल्यू आपकी मिलेगी टू वाई प्लस थ्री, ये two plus one, two y plus three. देखो यहाँ पर जो वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट बनेगा वो मैंने ध्यान लगाया कि ये टू बनेगा। देखो सारे ऑप्शन में इन्होंने एक बहुत आसानी दी है हमें कि रूट फाइव और रूट सेवनटीन दिया हुआ है, रूट फाइव और रूट सेवनटीन दिया हुआ है, ठीक है। अब दोनों जो एक्सप्रेशन आपको दिए हुए हैं quadratic equation actually x plus y की बात कर रहे हैं, तो ये, ये क्लियर है कि रूट फाइव का टर्म कहीं आएगा, कहीं रूट सेवनटीन का टर्म आएगा। तो आपको पता है ना, वो करते ना श्रीधराचार्य में b root of b square minus four a c by two a करके निकालते हो कुछ। तो एक टर्म कहाँ से आ रहा होगा, एक टर्म यहां से आ रहा होगा, एक टर्म यहां से आ रहा होगा। इसका मतलब यही हुआ कि रूट फाइव और रूट सेवनटीन के टर्म्स जनरेट हो रहे हैं, ठीक है। आपको अगर थोड़ा सा दिमाग लगाना है तो आपको पता भी है कि यहाँ कॉफिशिएंट बड़े हैं तो यहाँ से रूट सेवनटीन आ रहा होगा, यहाँ कॉफिशिएंट छोटे हैं तो रूट फाइव आ रहा होगा। अब देखो ध्यान से कि यहाँ पर जो ये टू दिया हुआ है, यहाँ एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन दिया हुआ है, तो आप अगर श्रीधराचार्य लगाते हो, आपको पता है ना, तो इसके केस में जब रूट निकालने जाओगे तो डिनोमिनेटर में आएगा टू, टू ए होता है डिनोमिनेटर में, टू इंटू वन टू हो गया। यहाँ पर क्या आएगा, टू इंटू टू आएगा, फोर आएगा। अब जरा ध्यान से देखना, यहाँ टू आएगा, यहाँ फोर आएगा। अब जब आप एलसीएम लेने जाओगे सर, तो ये वाला फोर जो है यहाँ तो टू ही है ना, तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ जो भी रूट आ रहा होगा वो टू से मल्टीप्लाई होके आएगा, और यहाँ जो रूट आ रहा है उसमें कुछ भी मल्टीप्लाई नहीं होगा। जरा देखो एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें ये रूट फाइव टू से मल्टीप्लाइड है, तो इसका सही होना इसकी मजबूरी है। देश में यही चीज नहीं सिखाई जाती है, वो आपको पूरा करके दिखा देंगे, पूरा पन्ना भर के कहेंगे ये देखो आगे, आप भी खुश हो जाते हो कि एक बार श्रीधराचार्य लगाया इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करा के, एक बार यहां से श्रीधराचार्य लगाया, कहेंगे जोड़ो और जोड़ के देखो, और खुश होके आप मार्क कर देते हो। समय की घोर बर्बादी का नायाब तरीका है। मैं कह रहा हूं कैसा भी सवाल हो, कॉमन और लॉजिक सेंस कहाँ फेल हो रहा है, यहां भी लगा रहे हैं हम, तो पूरा सॉल्व ही नहीं कर रहे हैं। वो टू ए का इस्तेमाल करके देख रहे हैं कि नीचे वो टू आएगा, यहाँ नीचे फोर आएगा, इतना काफी है मेरे लिए कि एक टर्म में स्क्वायर रूट में टू आना चाहिए, यहाँ आ रहा है, बस यही सही होगा, ज्यादा दिमाग लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब ऑप्शन फ्रेंडली है तो क्यों परेशान हो। और बाकी अब रही बात आप कहोगे कि किसी और ऑप्शन में टू आ रहा होता तो क्या करते हैं, ठीक है, निकालो बैठ के फिर, ठीक है, फिर निकाल लेना श्रीधराचार्य लगा के। मैं सिंपल सी बात आपको ये समझा रहा हूँ कि ये एक्चुअल पेपर के आंसर हैं, और मेरा जो अप्रोच मैं आपको दिखा रहा हूँ वो exam ओरिएंटेड अप्रोच दिखा रहा हूँ बेस्ड ऑन द क्वेश्चन, कि जब क्वेश्चन है, लेकिन सवाल ये ना कि आपको कोई भी ऑप्शन दिया जाए, आपको जब ये ऑप्शन भी दिया जाता है तो भी आप पूरा ही निकालते हो, वही अप्रोच तो मैं बदलने आया हूँ आपकी, बार बार आपसे बोल रहा हूँ कि आप अपने ऊपर विश्वास रखो, सब कुछ सही हो जाएगा, ठीक है, आप बहुत अच्छा कर पाओगे exam में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि पी की वैल्यू एक बहुत ही भयानक सी वैल्यू दी हुई है, ठीक है, right, then which of the, एक मिनट रुकिए मुझे देखने दीजिए क्वेश्चन में पहले निकालना क्या है। Which of the following statement is true. अब मैं इसको जूम कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर पी की वैल्यू दी है, क्यू की वैल्यू दी है, आर की वैल्यू दी है, एस की वैल्यू दी है, पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा कथन सत्य है। ठीक है, अब जरा ध्यान से देखो, पहले तो ये देखो कि इसको जब सारी वैल्यूज को आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको कुछ मालूम चलेगा। आपको ये मालूम चलेगा कि पी हाईएस्ट है। देखो ये मुझे दिख गया सिर्फ ध्यान से देखने से, और ये दोनों ऑप्शन गलत हो गए। कैसे कैसे पी हाईएस्ट है? देखो जब पी को आप क्यू से कंपेयर करोगे, साफ साफ दिख रहा है कि पी क्यू से ज़्यादा है, क्योंकि ये दोनों टर्म दोनों में आ रहे हैं। ये दोनों टर्म अगर दोनों में आ रहे हैं तो कंपैरिजन इसका इसका होगा। यहाँ पावर उनतीस है, यहाँ पावर सत्ताईस है, तो पी क्यू से बड़ा है, ये तो मुझे मालूम चल गया, ठीक है, कि मेरा पी क्यू से बड़ा है। अब देखिए पी को फिर मैंने आर से कंपेयर किया तो देखो यहाँ five to the power eight है, इसके बारे में बात भी नहीं करेंगे। यहाँ थ्री की पावर ट्वेंटी टू है, यानी एक थ्री एक्स्ट्रा है, लेकिन यहाँ ध्यान से देखो टू कितने एक्स्ट्रा है, थ्री, टू क्यूब एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पर इसके कंपैरिजन में ये थ्री का एक फैक्टर ज्यादा लेके आ रहा है, लेकिन ये टू की पावर थ्री यानी एट ज्यादा लेके आ रहा है, तो पी आपका आर से भी बड़ा हो गया। और ये देखो पी आपका एस से बड़ा है कि नहीं है, पी एस से भी बड़ा है। कैसे? देखो यहां पर एक फाइव एक्स्ट्रा है, यहां पर एक फाइव एक्स्ट्रा है और साथ में एक थ्री एक्स्ट्रा है। So five extra three extra means fifteen extra है मल्टीप्लीकेशन में थ्री और फाइव की वजह से। लेकिन टू को जरा ध्यान से देखो, ये ट्वेंटी फाइव है, ये ट्वेंटी नाइन है, तो यहां क्या है, यहां टू की पावर फोर एक्स्ट्रा है जो कि सिक्सटीन होता है, तो यहां एक्स्ट्रा मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटीन, यहां मल्टीप्लाइड बाई फिफ्टीन, तो क्या हो रहा है, ये फिर से पी बड़ा हो गया, तो पी हाईएस्ट हुआ, दो ऑप्शन रिजेक्ट हो गए। अब जब पी हाईएस्ट हुआ, दो ऑप्शन रिजेक्ट हो गए, तो क्यू अपने आप लोवेस्ट है, क्यू के बारे में सोचना ही नहीं, क्योंकि जो ऑप्शन बचे हैं उसमें क्यू सबसे कम दिया हुआ है। सिर्फ ऑर्डर मुझे आर और एस का पता कर लेना है, आंसर आ जाएगा बस। ये भी देखो ऑप्शन देखने का यही फायदा होता है, ब्लाइंडली ट्रेडिशनली चालू मत हो जाओ। देखो ऑप्शन में बता रहे हैं कि क्या करो मेरे साथ, ठीक है। पहले तो मैंने पी को हाईएस्ट देखा, दो ऑप्शन रिजेक्ट हो गए। अब क्यू अपने आप लोवेस्ट हो गया, क्योंकि जो ऑप्शन जो बचे हैं उसमें क्यू सबसे नीचे है, क्यू लोवेस्ट है, तो क्यू के बारे में कुछ सोचना नहीं। अब आर और एस का ऑर्डर चाहिए मुझे, आर और एस को जरा ध्यान से देख लीजिए। आप कहोगे इसमें देखो ये बराबर हैं, कहेंगे भूल जाओ, यहाँ एक टू एक्स्ट्रा है लेकिन यहाँ एक फाइव एक्स्ट्रा है, इसका मतलब एस की वैल्यू are से ज़्यादा है, एस की वैल्यू अगर आर से ज़्यादा है तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, है ना। तो ऑप्शंस का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, राइट। अपनी आदत बदल डालो, आदत चेंज करो, बिना ऑप्शन के सवाल नहीं करने हैं। किसी भी सवाल में ऑप्शन मिलना आपका फंडामेंटल राइट है as far as exam is concern. तो अगर कहीं आपको ऑप्शन नहीं मिल रहे हैं, आप हक से मांगिए कि इस क्वेश्चन का मुझे ऑप्शन दीजिए, तब मैं करूंगा, वरना एक डायमेंशन मिस करोगे आप। बार बार बोलता हूं मैं चीज़। क्वेश्चन नंबर 420, एक्सप्रेशन दिए हुए हैं बड़े बड़े, जरा देखते हैं क्या है।
ए की वैल्यू 125 है, बी की वैल्यू 8 है, कह रहा है what is the value of this given expression, right. पता है सिंप्लीफाई करेंगे आंसर आ जाएगा सर, ठीक है, करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या कैसे सिंप्लीफिकेशन करना है। यहाँ पर a plus b whole cube, यहाँ पर a minus b whole cube, right. इससे पक्का पता है खूब सारा कैंसिलेशन होने वाला है, तो कर लेते हैं। आपसे कहेंगे x cube minus y cube अगर आप निकालते हो तो कैसे निकलता है, आप कहोगे एक्स माइनस वाई, तो आप कहोगे ये हो जाएगा टू बी। अगर आप यहाँ पर एक्स माइनस वाई निकालो ना तो ये सब्ट्रैक्ट होकर आपको देगा two b into x square plus y square, ठीक है, x square plus y square plus one, ये तो होता है a cube minus b cube. तो इसको मैं एक्स मान रहा हूँ, इसको मैं वाई मान रहा हूँ एक्चुअली, तो ये हो गया आपका एक्स प्लस वाई यहाँ लिख दिया। अब ये x square plus y square, तो इसका स्क्वायर निकालोगे तो आपको मिलेगा a square plus b square, और यहाँ भी वही a square plus b square मिलेगा, तो ट्वाइस हो जाएगा। और जो टर्म आएगा ना आपका यहाँ से टू ए बी और यहाँ आपको माइनस टू ए बी मिलेगा, वो टर्म कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी, लेकिन साथ में एक चीज़ और आएगी, वो आएगी प्लस वन, तो मैंने ये भी लिख दिया यहाँ पर प्लस वन। साथ में आपको क्या दिया हुआ है, साथ में आपको जो एक्सप्रेशन यहाँ पर दिया गया है वो जरा ध्यान से समझने की जरूरत है, ठीक है। साथ में यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आपको पता है a square plus b square plus a b आता है, तो साथ में आपका आ जाएगा a square minus b square, ये भी लिख दिया a plus b into a minus b. ये जो दिया हुआ है तो दिया ही हुआ है, minus six b into a square minus b square, है ना। अब ध्यान से देखो इसको, ये हो गया टू बी इंटू, इसको जरा सिंप्लीफाई करो, अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आप जरा ध्यान से देखो कि यहाँ भी a square minus b square था, यहाँ भी a square minus b square है, यहाँ पर ये टू बी के साथ आ रहा है, यहाँ सिक्स बी के साथ आ रहा है। तो आप जरा मैं कैसे लिख रहा हूं, मैं पहले टर्म को यहाँ लिखूंगा four times b, four times b into a square plus b square, ठीक है, four times b into a square plus b square, और ये two b into a square minus b square और ये six b into a square minus b square बन जाएंगे minus four b into a square minus b square, right. अब देखो फोर बी भी कॉमन हो गया, अगर आपका फोर बी यहाँ से कॉमन हो गया तो आप देखो अंदर आपको क्या बच रहा है, a square a square cancel हो गया, अब आपको मिल रहा है टू बी स्क्वायर, यानी अल्टीमेटली आपका हो गया eight times b cube, right. Eight times b cube आपको वैल्यू यहाँ पर मिलती हुई दिख रही है। बी की वैल्यू आपको एट दी है, तो ये क्या हो गया eight to the power four, ठीक है, eight to the power four अगर आप निकालने जाओगे तो ये वैल्यू है फोर जीरो नाइन सिक्स, क्योंकि आप इसको लिख सकते हो टू की पावर, यहाँ क्यूब है ना, ट्वेल्व हो जाएगी, तो यानी one zero two four into four, ये आपका कितना हो गया फोर जीरो नाइन सिक्स। आसान क्वेश्चन था, बस थोड़ा सिंप्लीफाई करने की जरूरत थी, बाकी यहाँ पर कोई चैलेंजेस नहीं थे। तो देखिए इस सारे पार्ट को हमने खत्म कर लिया, इसमें आपको कोई चैलेंज नहीं आया। मैं एक बार क्विकली क्वेश्चन को रिवाइज करके आपको दिखाता हूँ कि क्या questions थे और कैसे इनको कर सकते थे। रिवीजन के पहले आप apttrix का टेलीग्राम ग्रुप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, सब्सक्राइब ज्वाइन कर लें, ठीक है, और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे। ज़रा questions को क्विकली रिवाइज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 मैंने आपको समझाया कि कैसे आप थोड़ा सा नंबर्स में अच्छे होके कैलकुलेशन को बेहतर करके क्वेश्चन को आसानी से कर पाएंगे। दूसरे क्वेश्चन में भी ऐसा कोई दम नहीं था, आइडियली मैंने आपको बताया कि क्या तरीका होना चाहिए questions को करने का। Question number 13 was again very easy, मैंने आपको दो तरीके बताए, रैमो मंत्रा स्पेशली इस तरह के questions में यूज़ करना सीखिए। Question number 14 very easy but थोड़ा फैक्टर का आइडिया होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 15 में मैंने आपको बताया कि हाँ अप्रॉक्सीमेशन क्यों इस्तेमाल नहीं करना है, कैसे आपको आगे बढ़ना है, इस तरह के क्वेश्चन में बहुत आसान है। Question number 16 again was damn easier, बहुत आसान सवाल था। क्वेश्चन नंबर 47 शायद सबसे आसान था। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर जो ये आपका दिया है 18, सॉरी पिछला 17 था, 18 है। यहाँ पर मैंने आपको जो रेमो मंत्रा दिया है ना, इसका ज़रा ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये बहुत कारगर आपके लिए होगा आपको बेहतर बनाने में, अगर आप इस तरह से चीज़ें सीखते हैं तो। क्वेश्चन नंबर 19 भी अगेन आसान था, लेकिन आपको ओरली करने की ज़रूरत थी, ऑप्शंस का इस्तेमाल करके जल्दी होगा। क्वेश्चन नंबर 20 मैंने आपको बताया सिंपली सिंप्लीफाई करना है, टर्म्स को कंबाइन करके आंसर निकालना है। तो ये आपका डिस्कशन आज का पूरा होता है। उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा, और अगर आपको मज़ा आया है तो आपको क्या करना है, शेयर करना है इस वीडियो को जहाँ भी आप कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट हम पब्लिश करेंगे अगले दिन, और साथ में आप इसको अच्छे से रिवाइज भी करते रहें। जहाँ भी आपको इश्यू होता है, जहाँ आपको लगता है कुछ नोट करना चाहिए, आप नोट भी करते रहें ताकि आपको रिवीजन में भी आसानी हो। लेकिन सबसे ज़रूरी है कोई भी चीज़ आपको रटनी नहीं है, सिर्फ समझनी है। जब आप समझना शुरू करोगे आपका प्रोसेस तभी धीरे धीरे बदलेगा। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत मज़ा आया होगा। धन्यवाद। Have a great time. Thank you so much.